हरिओम, हम Kalki महाराज बोल रहे हैं जी। ट्वेंटी सितंबर 4:45 AM प्रातः काल सूर्य उदय होने के हैं। mahabharat और mahabharat से पहले इतिहास अति पवित्र और धर्म संबंधित जो अभी घोर कलयुग में मंगलकारी है और जो कई शंकाओं को दूर करने योग्य है, जो कली प्रशासन और अन्य कई दुष-, दूषित मलिन मलेच्छ संस्थाओं ने जो फैलाया है, हम स्वयं इन्हें डाउट्स को क्लियर कर रहे हैं, जो प्राचीन तथ्यों से जुड़ा हुआ है हमारे महान वेदों से और महापुराणों से। देखो आप पहले तो जैसे इन्होंने ग्लोरिफिकेशन किया है ऑफ कैरेक्टर्स, कली प्रशासन ना कि संस्कारों पे ध्यान न देके कैरेक्टर्स पे ज़्यादा ध्यान दिया है mahabharat के समय। यही कलिप्रिय संस्थाओं ने किया है जी हर समय। जैसे रावण का भी ग्लोरिफिकेशन किया है, कितना बड़ा पापी था, पापात्मा था, पापाचारी था, ये आप स्वयं समझ जाएँगे और जानते भी हैं। कितने ही महिलाओं के साथ दुराचार, अपमान कर रेप किए हैं रावण ने, जानते भी हैं क्या कभी? उल्टा सीधा बनाकर फैलाया है, ग्लोरिफिकेशन किया है, ना कि संस्कारों को प्रचार करना। इसलिए इतनी दुर्गति हुई। महान अहंकारी, महाघमंडी, जैसे अभी के सब कलिप्रिय राजा बन चुके हैं और इनके नौकर गुंडे बदमाश, उनकी वही दुर्गति होती है और होगी, जैसे हमारे Kalki mahapuran में बताया है। रावण के कई युद्ध हुए, कई पाप किए रावण ने पद के लिए, घमंड से दूषित। पहला युद्ध उनका महान ऋषि कपिल से हुआ था, परास्त कर दिया था कपिल ऋषि ने उन्हें। और कई ऐसे युद्ध हुए जहां घमंड चूर चूर हुआ बार बार रावण का। मंधाता से भी युद्ध हुआ। उसके बाद ये विषय जो है ये धर्म को बेहतर रूप से समझाएगा और कैसे कलिप्रिय संस्थाओं ने सब कुछ कैरेक्टराइजेशन करके कैरेक्टर्स पर ध्यान दे के संस्कारों को हटाकर दुराचार फैलाया है मात्र भारतवर्ष में, उनको दूर कर रहे हैं।
रावण ramayan से हजारों वर्ष पहले से ही धरा पर था। साधना में तमस रूप से स्वार्थ की पूर्ति के लिए साधना में लीन रहता था और साधना से बार-बार निकल के कहीं ना कहीं आतंक मचाने की चेष्टा रखता था रावण। कभी किसी ऋषि को परास्त करने की इच्छा बनी, ऋषि महामुनियों ने परास्त करके दबोच दिया। फिर ऐसे करते करते सहस्र, सहस्र भाव, बाहु, सहस्र बाहु कर्तवीर्य से पाला पड़ा रावण का, कई हजारों वर्ष पहले। कर्तवीर्य सहस्र बाहु यानी हंड्रेड, हंड्रेड हैंड्स, सौ हस्त होना। उससे अधिक बताया जाए परंतु सटीक जो है एक सौ तीन हस्त थे सहस्र बाहु को, और उतने घोर पाप को साथ ले चलता था, इसलिए एक सौ तीन आंकड़ा लिया जाता है। मात्र से सहस्र नाम है इसलिए नहीं। कर्तवीर्य गुरुवर परशुराम जी का जो शत्रु बनने वाला था आगे, उसकी बात कर रहे हैं, Kartavirya Arjun, not to be confused with Arjun जो पांडव थे। ये कर्तवीर्य अर्जुन है, सहस्र बाहु महाअसुर, राक्षस, राक्षस असुर का एक जुट का बना हुआ तप साधना से तमस रूप से पापात्मा। रावण कर्तवीर्य को परास्त करके उसका स्थान लेना चाहता था। कर्तवीर्य अर्जुन से बहुत समय युद्ध होता है रावण का। सारे अस्त्र रावण के परास्त कर दिए जाते हैं कर्तवीर्य अर्जुन द्वारा। अंत में अपने हाथों से पकड़ के दबोच कर पैरों तले रावण को दबोच दिया जाता है कर्तवीर्य अर्जुन द्वारा। उसका गदा उसका धनुष सर्व कुछ तोड़ दिया जाता है। एक हाथ मरोड़ के गर्दन के ऊपर पैर रख के रावण के कर्तवीर अर्जुन उसे परास्त कर देता है। रहते दोनों ही महासुर पद के लिए। इसके बाद रावण परास्त होने के बाद पुनः साधना में चले जाता है। इस बीच हम एक बहुत बड़ा एक डाउट और दूर कर रहे हैं। Multiverse वाला एक बकवास चलता है दुनिया में आजकल। क्या है ये सब Multiverse? बहुत सारे यूनिवर्स है, बहुत सारा ये है, ब्ला ब्ला ब्ला। ऐसा ही एक और अर्थ है कहीं, आपके जैसे और लोग कहीं रहते हैं, सब कुछ बकवास है। हम आपको इसको प्राकृतिक रूप से, स्पिरिचुअली, टेक्निकल रूप से हम समझाते हैं। समझो इन बात को आप। क्या फैलाया है कलिप्रिय संस्थाओं ने? बहुत से युग होते हैं, अच्छा। बहुत से ग्रह होते हैं इसी प्रकार, अच्छा। बहुत सारे लाइफ फॉर्म्स होते हैं ऐसे, अच्छा। हमारा इन गधों से एक प्रश्न है, ये कोई सीरियल चल रहा है कि बार बार युग आ रहा है, हैं? जो घटना घटित हुई है पहले घटित हो चुकी है, तो क्या यमदेव को पता नहीं है जो सारे संस्कारों का और कर्मों का ध्यान रखते हैं? तो समझ लो यमदेव और इंद्रदेव बैठे हुए हैं, ठीक है। रावण का युद्ध बाद में इंद्रदेव से भी हुआ था और ये कर्तवीर अर्जुन का युद्ध होने के बाद का है, जब त्रिलोक का नियंत्रण रावण लेना चाह रहा था। इसके बीच में ही गुरुवर परशुराम जी ने बाद में कर्तवीर अर्जुन का वध कर दिया था। रावण कर्तवीर अर्जुन का वध करने के लिए ही पुनः साधना कर रहा था। बाद में जब वो साधना से बाहर निकलता है तो उसको समझ आता है कि कर्तवीर अर्जुन तो मारा गया है परस-, गुरुवर परशुराम जी द्वारा। तो अब वो अपना टारगेट बदल देता है। अब उसका इच्छा होती है कि अब वो त्रिलोक पे विजयी पाना चाहता है और ब्रह्मदेव का वर में प्राप्त हो जाता है तब रावण को, वो और शक्ति, शक्तिशाली बन जाता है तमस रूप से। ये उस समय की बात है। तो हम वापस वो बकवास, Multiverse वाले बकवास पर आ रहे हैं।
अब रावण इंद्रदेव के इंद्रलोक, रावण का पुत्र इंद्रदेव को पर विजयी पाना चाह रहा है, इंद्रलोक पर स्वर्ग प्राप्त करना चाह रहा है। और रावण यम भूमि, यमदेव के स्थान को प्राप्त करना चाह रहा है। तो क्या इनको ध्यान नहीं हुआ होगा यदि पहले हुआ है? ये क्या बैठे रहेंगे अपने पद को लेके कि हाँ कोई तो भी रावण आने वाला है हमारा वध करने के लिए? गधे हैं क्या देवगण? कुछ तो सोच के बक करना चाहिए, बकवास बकवास कर रहे हैं हर जगह, वो पता है सबको, पर कुछ आगे पीछे देख के बात करनी चाहिए ना। सब बकवास बना के रखा है, फैला के रखा है। ऐसा नहीं होता कभी। ये कोई मूवी नहीं चल रही है कि हाँ देवगण बैठे रहेंगे उनके पतन होने के लिए। हाँ एक बार ना हमारा पतन हुआ था पहले, अभी फिर से हमारा पतन होने वाला है और हम बैठे हैं वो पतन देखने के लिए, हैं? जैसे कि धरातल पे अभी वापस से पुनः गौ हत्या पहले बहुत हुआ करती थी एक युग में, अभी फिर होना ही है, तो हम बैठे हुए हैं यहाँ पे। ऐसा नहीं होता, जो युग चला गया वहां के भाव पुनः नहीं आते, परंतु गंदगी बनी रह सकती है। कर्म बदलते हैं, भाव रहता है एक, या तो सत्य का भाव रहेगा या तो मिथ्या का भाव रहेगा। अच्छाई के साथ गंदगी बस रहती है कहीं ना कहीं, उसको बार बार परास्त करना पड़ता है, बार बार इसलिए संयम परिश्रम करना पड़ता है, ध्यान करना पड़ता है, ताकि गंदगी हमेशा परास्त करके दबोच के रखी जाए। नियंत्रण खो गए तब जाके जैसे नियंत्रण लोग खोने लगे वैसे ही वैसे ही पतन होते गया। रामायण के बाद mahabharat, द्वापर, दो पैर बचे। दो पैर कौन से? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष में से ऐसा नहीं कि सिर्फ सब एक एक किसी का पतन हुआ, धर्म का पतन हुआ, इसका मिश्रण बन गया। कली ने क्या फैलाया? धर्म में मात्र अर्थ के लिए करो, यानी सिर्फ फायदे के लिए करो। यह नहीं कि धर्म से ही सब धरातल पे जीवन का अर्थ समझा जा सकता है। भाव बदल गया। और यह सर्व करो मात्र काम की पूर्ति के लिए, और ये गंदगी करके मोक्ष की इच्छा का भाव रखो। ऐसे ही सब बन चुके हैं अभी। द्वापर में भी ऐसे ही था, कुछ थोड़ा धर्म बचा था, अभी मात्र और मात्र काम की पूर्ति के लिए रहते हैं लोग। सिर्फ खाना पीना सोना एंड सेक्स, इसके अलावा सिवाय कुछ नहीं आता लोगों को।
बैठ के कहीं पे बकवास करेंगे और बात नहीं कर सकते हैं, ना ही धरा जो आवश्यक है धरा देवी और भारतवर्ष की रक्षा के लिए, उस पर कोई कठोरता नहीं है। Going with the flow of Kali प्रशासन पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल मौन किंग्स, इनके बारे में हमारे Kalki Mahapuran Bhavishyamahapuran में दिया है। मौन किंग्स कहा है ना इन्हें, मौन यानी जो प्रजा को मौन कर देते हैं, बोलने नहीं देते हैं, ये वही है। नरेंद्र मोदी हो गए, गडकरी, सब सब सब, ऑल ऑफ देम मौन किंग्स है ये। बीजेपी, कांग्रेस, खासकर बीजेपी मौन किंग्स में आते हैं ये। यही है महा-, Bhavishyamahapuran में दिया हुआ है और ये अंतिम है, इनका अंतिम समय चल रहा है घड़ी, जब सबका पतन होते हुए दिख रहा है ना अभी आपको, सब प्रजा समझ रही है। It's just a matter of days. इसलिए प्रलयकारी स्थिति चल रही है और भीषण भूकंप आने हैं, उन पे बाद में आते हैं। तो हम बता रहे हैं आपको, ये सब Multiverse वाला चक्कर सब बकवास है, ढोंगपंथी है, ऐसा नहीं होता कभी। जो आप हैं, आप एक ही है और कोई नहीं है, वही वास्तव है जो आप देख रहे हो, जो आप स्वयं को समझ रहे हो। उनमें आध्यात्मिकता साथ लेकर चलना आपको भ्रम से दूर रखेगा। ये सब भ्रम बनाया गया है ताकि लोग बकवास की बातों को सोचते चले जाए और किसी दुनिया में चले जाए, इसलिए फालतू की मूवीज बनाते हैं लोग इतनी सारी बकवास, जिसको लोग देख के और पागल हो जाता है। अरे mahabharat नहीं देखना हुआ, mahabharat समझना नहीं हुआ, और वहाँ पे imaginary चीज़ों को किसी गधे राइटर की मूवी देख रहे हो आप बैठ के। कुछ ठीक है जो युद्ध के ऊपर होती है, वो वॉर्स के ऊपर होती है, हॉलीवुड की बात कर रहे हैं हम, उसमें बहुत सारी imaginary चीज़ें बना के डाली जाती है। ये सब महापुराणों से ही लिया गया है। Every stupid super hero movie is made out of that. Valour पे रहे तो बात अलग है, मानवता पे को दिखा रहे हैं तो बात अलग हो जाती है, परंतु imaginary बकवास, आध्यात्मिकता को दूर कर दिया और कुछ तो भी मिश्रण बना दिया। ये सब स्टैनली ने महापुराणों के क्षमता देखकर बनाया था। मार्वल एंड बाकी स्टूडियोज जो बनाए गए हैं, only for imaginary entertainment, it doesn't exist like that. जैसे मलेच्छ जो ये सब कैरेक्टर्स बनाया है इन्होंने, जैसे hulk हो गया, ये सब, ये सब क्या है, भीम से लिया गया है, भीम से इनकी कलाएँ होती थी वैसी, परंतु भाव कहाँ गया वहां पे, वहां सत्यवाद कहाँ गया, सात्विकता कहाँ गई, सात्विक भोजन कहाँ गया, आचरण कहाँ गया। ये सब हटा के बस जो उनको थोड़ा सा काम रूप दिखाना था एक, बस वो आकृति बस उठा के बना दी।
उसके फिगर्स बना दिए, एनिमेशन डाला, हरे पर्दे के पीछे सामने जो करते हैं, नाचते हैं, कूदते हैं ऊपर से नीचे तक, बस इनके प्रयोग से इन्होंने एक इमेजिनरी स्टफ बना के आपको दिखा दिया जिसमें कोई सत्य नहीं है। अब आध्यात्मिकता, श्रमता ये सब समझती नहीं है, तप साधना नहीं समझती है, तो भौतिक रूप से ही सोचने का एंगल रहेगा ना, तो उसमें केमिकल डालेंगे, ये डालेंगे, वो डालेंगे। समझ में आ रहा है? ये सब तामसिकता से हमेशा बचना है, दूर रहना है आपको, और यही सब कलिप्रिय संस्थाओं ने किया है और यही गधों ने Multiverse वाला कंसेप्ट लाया है, which doesn't exist, it is not like that. हम बस बताते हैं आपको, अभी तक आपको बहुत कुछ समझ आ गया होगा। ऐसा नहीं होता कि घटना हुई है फिर से घटित हो रही है, ये सब गधा बनती है। फिर ये हमारा दश अवतार क्या है? फिर रावण तो बहुत वर्षों से था, गुरु और परशुराम जी के आने के से भी पहले से था, यानी कि रावण तो को पता रहेगा कि भाई हमारा वध तो पहले हो चुका है ना श्री रामचंद्र द्वारा, जो गुरु और परशुराम जी के बाद आने वाले थे। फिर हमारा वध, हम, हमारे, हमें कर्तवीर अर्जुन ने भी परास्त किया होगा। कर्तवीर अर्जुन को गुरुवर परशुराम जी आगे जाके वध करने वाले हैं, तो उसको अभी परास्त कर देते हैं हम। अगर गुरुवर परशुराम जी को परास्त कर देंगे, <laughs> समझ में आ रहा कितने गधे हैं ये, इनको कुछ समझ नहीं है। फिर पांडव बैठे रहे थे वहां पे, है ना, जुए में हारने के लिए। अरे अर्जुन, अभी हम सब हारने वाले हैं, पता है, चलो हारते हैं बैठ के, है ना। उस नालायक निठल्ले शकुनी के सामने बैठ के सब वैगर कर रहे हैं, सब दे दे रहे हैं। पहले पता होता तो करते क्या? महाराजा नल की कथा सुनाते हैं क्या कभी महर्षिगण अज्ञातवास के समय? क्यों सुनाया था महाराजा नल और दमयंती की कथा क्या है? उनके साथ भी ऐसा ही होता है पूर्व काल में। ये उदाहरण देते हैं महामुनि, ये उदाहरण नहीं देते कि भाई युधिष्ठिर तुम ना आए थे पहले, तुम्हारे साथ पहले भी हुआ था ये, समझो हम क्या कह रहे हैं। ये सब बकवास भ्रम चीजों से बाहर निकलो। भारत एक है, धरती धरा देवी एक ही है, ब्रह्मलोक एक ही है, नरक एक ही है, और जो बाकी ग्रह दिखते हैं इतने अंतरिक्ष में, उस पर भी हम आते हैं। रुकिए, सब समझाते हैं हम। देखो, पहली बात तो जो कली प्रिय संस्थाओं ने, कली ने जो दूरबीन बनाया है, टेलीस्कोप बनाया है ना, इतना बड़ा बड़ा, इसमें जो उनको दिखता है हमेशा वो होता नहीं है वहाँ। जो बहुत दूर का लाइट ईयर्स दूर का देखते हैं ना, उनको दिख रहा होता है, पर वो ये भी जानते हैं कि अभी वो जो दिख रहा है हमें ये बहुत कुछ भ्रम दिख रहा है, बहुत पुराना, यानी कि इनफाइनाइट इनफाइनाइट ईयर्स का लंबा कुछ दृश्य उनको दिख रहा है जो अभी होगा ही नहीं। ये सब गेशियस फॉर्म्स ऑफ ग्रह है, और जो भिन्न भिन्न जो सूर्य होते हैं दिखते हैं, हम सब बताते हैं आपको। बीटल गीज हो गया, कैनिस मेजोरिस हो गया, यूनिवर्स में जो बाकी बड़े बड़े जो स्टार्स बोलते हैं ना जिनको, ये सब बड़े बड़े यू वाई स्क्यूटी हो गया, ये सब बहुत विशालकाय सूर्य के रूप है। सूर्य देव एक ही है, जो इस सौर मंडल के सूर्य है ना, वही है सूर्यदेव। वही सूर्यदेव mahabharat में थे सूर्य रूप से, और वही सूर्य सूर्यदेव के सूर्योदय आप सर्व को हर दिवस दिखते हैं, उन्हीं का दर्शन प्राप्त करना पड़ता है। सूर्यदेव के जो मंत्र है, ओम जगत चक्षु स्वरूपी सूर्य नारायणाय नमो नमः, ये एक ही सूर्यदेव जो दिखते हैं आपको भारत में धरती पे, ये सौर मंडल में उन्हीं का देव मंत्र है और किसी का नहीं है। अभी आते हैं हम नरक पे। जैसे महापुराणों में हमारे दिया है 28 प्रकार के नरक होते हैं। 28 प्रकार के नरकों में उपनरक बहुत सारे होते हैं, कोटि-कोटि नरक होते हैं। जब पापात्मा नरक जाती है निर्णय के लिए, वो एक हेडक्वार्टर्स की तरह है। मलेच्छ भाषा में हम समझा रहे हैं, it is like headquarters. Narak एक हेडक्वार्टर की तरह होता है जहां पे यमदेव बैठते हैं, वहां उनके साथ chitragupta होते हैं जो सबका लिखा पढ़ा कर्म सबका लिस्ट रखते हैं अपने साथ। ब्रह्मदेव के गुप्त पुत्र chitragupta कहते हैं इसलिए उन्हें। ब्रह्मदेव ने एक बार चिंतन किया था, इतनी सारे आत्माएं हो रही है, इनका सब लिखा पढ़ा कर्म का ध्यान सब कौन रखेंगे। तब ध्यान थोड़ा करते हैं, नेत्र खोलते हैं तो सामने एक महान साधु आत्मा, धर्मात्मा, कई सारी पुस्तक लिए पर्स लिए, कमंडल लिए सामने उपस्थित रहता है उनकी सेवा में। उनको यमद्वार, यमदेव के पास भेज दिया जाता है कि आप यमदेव जो पूरे आत्माओं का लिस्ट रखते हैं कि उनके क्या कर्म किए हैं, कौन हरि निंदा किया है, कौन हरि भक्त है, देव योनि, असुर योनि, प्रेत योनि, सब योनियों का जिनके पास ज्ञान होता है उनके पास जाओ और उन्हें मदद करो। तो chitragupta के पास यह वर उन्हें प्राप्त होता है साधना के बाद कि वो सारे पापात्माओं का ज्ञान कोश अपने पास रख सकते हैं सरस्वती देवी के आशीर्वाद से। कितनी ही बड़ा लिस्ट क्यों ना हो, सब रहता है उनके पास। और ये गंगा और अन्य पवित्र नदियों रूप से वहाँ कुछ जो महान संत होते हैं, सत्य संत होते हैं, उन्हें कुछ कुछ थोड़ा ज्ञान देते रहते हैं पीढ़ियों के बारे में। chitragupta का आशीर्वाद लगता है इनके लिए। ठीक है, तो जो नरक होते हैं, ये हेडक्वार्टर्स के बारे में हम बात कर रहे थे, नरक। अब वहाँ से भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भेजा जाता है पापात्माओं को, इनको ये नरक में ले जाओ, इनको वो नरक में ले जाओ। जैसे अंधकूप नरक हो गया, रौरव नरक हो गया, महारौरव नरक हो गया, समझ में आ रहा? ऐसे कई नरक है। और जैसे अ, तमिसरा, तमिसरा नरक हो गया, पूर्ण तमस गंदगी करने वाले, हम इनके बारे में कुछ कुछ विषय बता दें। तमिसरा नरक यानी वो नरक जहाँ पे भीषण पाप आत्माएँ जिन्होंने प्रजा का धन लूटा है, झूठ बोला है उनको, और जो लोग मेहनत से कमाने वाले लोगों का धन लूट लेते हैं उनको झूठ बोल के, ये उन नरक में, गंदे नरक में गिरते हैं और भीषण दुर्गति होती है यहाँ पे। विशाल काय, विशाल काय पर्वत होते हैं, बहुत विशाल, यानी समझ लीजिए जैसे माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट से कई कोटि गुना बड़ा विशाल पर्वत इन पर्वतों से नीचे फेंका जाता है और वहाँ भोग शरीर प्राप्त होता है नरक में। नरक में यमदेव के समक्ष भोग शरीर प्राप्त हो जाता है, यानी कि उनमें पूरे सेंसुअल ऑर्गन्स होते हैं, उसमें ही पापात्मा को डाल दिया जाता है। अब पेन पूरा होगा उनको, परंतु मृत्यु नहीं होगी। बार बार आत्मा थोड़ी निकलेगी, बार बार भोग शरीर में घुस जाएगी, ताकि पूरा दंड मिले। It's just like living a life body is there with the soul in it, and it's giving, it's being given billions and billions of types of tortures, but not allowed to die. Only the pain, extreme pain they have to feel. ये नरक में होता है। अंधकूप नरक है जहाँ पे जो धर्मवासी होते हैं, भारतवासी, और जो मेहनत करते हैं, इनको झूठ बोल के भ्रम में रखा जाता है, यानी अंधकार में रखते हैं, जो पाप आत्मा कली प्रशासन जैसे कर रही है। इनकी बहुत दुर्गति है ऐसे। ये वहाँ जाते हैं, वहाँ पे अंधकार चारों ओर होता है और कांटों के पेड़ होते हैं वहाँ। वहाँ पे भयावह, भयानक भयानक रूप के जानवर होते हैं, नुकीले नुकीले दांत वाले, नुकीला मुख। ये भागते हैं भागते हैं भागते हैं और नीचे से जो धरती रहती है ना वहाँ, वो गर्म हो रही होती है जी। उस पर भागते भागते पैर जल रहे हैं, भाग रहे भाग रहे, कहीं शांति नहीं है, भाग रहे भाग रहे। फिर कहीं चुभ जा रहा है, कट जा रहा है कुछ, फिर उसको पूछ रहे हैं, नीचे हाथ लगा रहे हैं तो गर्म, अरे दुर्गति। फिर भाग रहे हैं तो पीछे से कोई भयानक जानवर जीव लग गया काटने के लिए। ये होता अंधकूप में। हम कुछ नरक बता रहे हैं आपको। फिर होता महारौरव, जहां पे जो पाप आत्माएं जाते हैं, जो स्लॉटर हाउसेस चलाते हैं और तमस रूप से मांस मदिरा का जो सेवन करते हैं, मांस खाते हैं ना, महारौरव यानी वो पाप आत्माएं जो अपने देह को सस्टेन कर रही हैं अन्य जीवों का का कत्ल करके, उनका मांस अपने देह में भर रही हैं देह को फुलाने के लिए। ये वहां जाते हैं, उनकी दुर्गति धरती पे ही हो जाती है किश्तों में, और बाकी की पूरी अंतिम नरक में होती है, महारौरव नामक नरक में। वहां भयानक रूप के जीव होते हैं, विशाल काय, जो दबोच के खाते हैं, कुतर कुतर के खाते हैं पापात्मा को। पुनः भोग शरीर आता है, पुनः खाया जाता है उससे, पुनः आता है, पुनः खाया जाता है उसको। वो भागता है, चिल्लाता है, चीखता है, कोई नहीं सुने। यमदूत होते हैं, देखते होते हैं कि बरोबर पापात्मा को सब भोगना पड़ रहा है या नहीं। यह होता है महारौरव नरक में। और इसी प्रकार कुंभी पाक भी है। कुंभी पाक में पाक पक कुंभी पाक, जो पशु हत्या करते हैं, गौ हत्या करते हैं और मांस खाते हैं, उनको गर्म तेल में, सबने सुना है, गर्म तेल में उबाया जाता है, पाप आत्मा को गर्म तेल में डाला जाता है, उबलते हुए तेल में। बड़ी बड़ी हांडियां होती हैं, और ऊपर से विशाल काय पर्वत की तरह विशाल बड़े बड़े चील होते हैं, नुकीले चोंच जैसे, जो ऊपर से आते हैं, उठाते हैं, फिर दूसरे घड़े में डालते हैं, फिर उठाते हैं, दूसरे घड़े में डालते हैं। और छोटे छोटे पक्षियाँ होती है, जो डायनासोर की जो पक्षियाँ होती हैं उनकी तरह दिखती है ये उड़ने वाली। वो कुतर कुतर के काटती है, खाती है। जब वो पक रहा होता है, उछल रहा होता है घड़े में, पापात्मा उछल रहा है, उछल रहा है, कूदने की कोशिश कर रहा है। घड़ा बहुत बड़ा होता है, उसमें उबलता तेल रहता है, गरम चटके लग रहे हैं, पूरे बड़े बड़े ब्लिस्टर्स हो जा रहे हैं, बहुत दुर्गति। कुंभी पाक। अब ये जो इतने प्रकार के नरक है जी, ये स्थलिया जैसे नरक आता है दक्षिण में, south, far south of earth, downwards, यानी देखिए दिशा होती है, दस दिशाएँ होती है, दस दिशाएँ होती है, ठीक है। जैसे उत्तर है, <clears throat> उत्तर हो गया, हाँ उत्तर, पूरब, east, north east, north east, ठीक है, ऐसे आठ हो जाते हैं, चार चार आठ, है ना। वैसे ही अप डाउन, ये दो दिशा भी परम दिशाएँ होती हैं जी, अप डाउन दस हो गए। वैसे ही साउथ डायरेक्शन में जाते जाते, साउथ डायरेक्शन में जैसे हम जा रहे हैं, जा रही हैं आत्मा नीचे की ओर, समझ में आ रहा है? सिर्फ साउथ नहीं, साउथ साउथ जा रही है, फिर नीचे, यहां आता है नरक। अब वो तो दक्षिण में आ गया, और बाकी जो इतने ग्रह दिख रहे हैं ये सब नरक के ग्रह है, कुछ छोड़ के। अभी हेल प्लैनेट भी दिखा रहा ना, ये एक प्रकार है, अभी गधों को दिखा रहा अब जाके कि हाँ हेल भी होता है कुछ, हेल जैसा दिख रहा है, क्यों दिखा कि नहीं हेल प्लैनेट? फिर समझ आ रहा? ये लेट ट्यूबलाइट है, इनको समझ में लेट समझ आता है इन लोगों को, जब तब सब कुछ नाश होने वाला रहता है तब बुद्धि थोड़ी सी आती है इनको। इसलिए कहते हैं अध्यात्म के बिना कभी भी भौतिक भूगोल विद्या को नहीं समझना चाहिए। It's just like standing on a brittle glass which is about to break, वही बात है ना। तो ये जो हेडक्वार्टर नरक का है, इनके बहुत सारे कमरे हैं, ग्रह है, जहां पे भीषण दंड मिलता है, जैसे कुंभी पाक हो गया, महारौरव रौरव नरक हो गया, तमिसरा नरक हो गया, समझ में आ रहा? तो इनके ग्रह बने हुए हैं, यही दंड मिलता है। तो ये जो देखते हैं भिन्न भिन्न जो यूनिवर्स दिख रहा है ना, ये नरक की स्थलियाँ हैं। अब जब नरक का भाग एक वहाँ है तो सूर्य देव से यमदेव प्रार्थना करते हैं कि है सूर्य महाप्रभुम, आप अपना यह अंश रूप में अन्य क्षेत्रों में भी रखिए जहाँ पर हमारे अन्य नरक स्थलियाँ हैं। तो सूर्य देव साक्षी होते हैं, इसलिए साक्षी रूप में अन्य क्षेत्रों में भी सूर्य के जो सूर्य तरह से दिखते हैं ना, जैसे ये युवा स्क्यूटी कैनिस मेजोरिस नाम के जो इतने बड़े बड़े सन सन है, जो कहते हैं ये सन से भी बड़े हैं, है बहुत बड़े वो, क्योंकि वो अंश रूप में, अंश रूप में है, इसलिए उनको थोड़ा मांस रूप में बड़ा बनाया गया है। बहुत कुछ है इसमें, समय निकल जाएगा। तो ये सब यूनिवर्स में, आ, अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष स्पेस में यही सब दिखता है जी अधिकतर। कभी-कभी सप्त ऋषियों के जो मार्ग दिखते हैं वो सप्त ऋषियों के ग्रह है। They are not planets, they look like it. सप्त ऋषियों का स्थान है वो, महर्षियों का। वैसे ही तपलोक हो गया, सिद्धलोक हो गया, वैसे ही इंद्रलोक हो गया। इंद्रलोक के भी कई ग्रह हैं। ये सब वह ग्रह हैं दूर दूर में जो दिख रहे हैं। है बहुत दिव्य, भौतिक रूप से नहीं देखा जा सकता, मात्र एक भ्रम करने वाली आकृति दिखेगी, अंदर की सूक्ष्म सुंदरता को कोई नहीं देख सकता जी, मात्र अध्यात्म और भक्ति ही देख सकती है, धर्म के ही ज्ञान से देखा जा सकता है परलोक में। इसलिए परम भक्ति बहुत आवश्यक होती है, गौनंद की सेवा रक्षा बहुत आवश्यक होती है, तभी ये सब दृष्टि दिव्य दृष्टि के दृष्टिकोण से और धर्म के आशीर्वाद से ही प्राप्त हो सकता है। यह सर्व हमने आपको बता दिया अब यूनिवर्स के बारे में भी, जितना हम सीमित समय में आपको बता सकते थे, ये होता है। और अंतरिक्ष में पाप आत्माएँ और प्रेत आत्माएँ भरी हुई होती है, क्योंकि नरक से दंडित होने के बाद इनको अंतरिक्ष में छोड़ दिया जाता है, घूमते रहो। तो वो भूख प्यास प्यास से परेशान, भोजन के लिए यहाँ एक ग्रह से दूसरे ग्रह भागते हैं, जल जाते हैं बहुत बार अंतरिक्ष में। Space is full of ghosts, that is why. और स्पेस में बहुत ठंडी होती है, ठंड, temperatures are around minus eight hundred, minus nine hundred degrees, minus thousand degrees, minus lakhs and lakhs of degrees, वो रेंज करता है पूरा। सूर्य के पास चले गए तो lakhs and crores of degree centigrade plus.
तो ऐसे जलती है, पीड़ित होती है, वो नरक का ही भाग होता है स्पेस। स्पेस का जो, स्पेस में जो कैविटीज़ है ना, इतनी सारी कैविटीज़ यानी फ्री स्पेस, ग्रह ग्रह के बीच में जो इतनी जगह है, जहाँ पे मूर्ख एस्ट्रोनॉट्स यहाँ से वहाँ जाने की चेष्टा, आप समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं astronauts, how their lives are being risked, they are not going to gain anything out of it. देखा ना, वापस नहीं लेके आ पाए, sunitawilliams को छोड़ के आना पड़ा। नहीं कर सकते ऐसा, दे आर रिस्किंग, किसी का लाइफ रिस्क कर दे रहे हैं वहाँ पे अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए। कितने घोर नरक में पड़ेंगे ये लोग नालायक, इसलिए प्रकृति सब नष्ट कर रही है। एनीवेज, तो हमने बहुत कुछ बताया आपको, यह सब संबंधित जो पाखंड फैल रहा है, इससे आपके शंका सब दूर हो जाएगी माँ काली देवी के आशीर्वाद से। अभी हम जमदग्नि महामुनि पर आ रहे हैं कुछ समय, अभी हम कुछ समय में चलेंगे। जमदग्नि महामुनि का अपमान सहस्रवीर अर्जुन की सेना ने किया था kamdhenu गौ माता को लेकर। वे सर्व इनकी कुटिया पर आ गए थे kamdhenu, kamdhenu गौ माता को चुराने के लिए। जब जमदग्नि महामुनि ने सदाचार का भाव रख के सबको ढेर सारा भोजन खिलाया था, तब वे सोच रहे थे कि कुटिया से, इतनी सी कुटिया से इतना भोजन कैसे निकल रहा है। तब जमदग्नि महामुनि सद, जमदग्नि महामुनि सदाचारी थे, तो उन्होंने यह बात को समझा कि सबका पेट भरना चाहिए, कभी भी स्वार्थ के लिए हमने घर में भोजन नहीं बनाना चाहिए। कोई अगर भक्तिपूर्वक आते हैं या कोई भूखे होते हैं तो उनका पेट भर देना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखते हुए जमदग्नि महामुनि ने भोजन ढेर सारा बनवाया, जो kamdhenu गौ माता के आशीर्वाद से अन्न प्राप्त हुआ था, और यह दान किया था उन्होंने दया वान होने के कारण, और इसका क्या है दुरुपयोग किया। जमदग्नि महामुनि से जबरन kamdhenu गौ माता को चुरा कर ले जाने की चेष्टा की, जो किया रहा और लेके गए रहे जमदग्नि महामुनि को थोड़ा पीड़ित करके, परंतु जमदग्नि महामुनि मात्र महामुनि परम ब्राह्मण का रूप नहीं थे।
वे महान योद्धा भी रहे। जमदग्नि महामुनि अपने सारे अस्त्र धारण करते हैं, कवच धारण करते हैं और युद्ध पर निकल जाते हैं। आदि सेना को परास्त कर देते हैं कर्तवीर अर्जुन की। भीषण युद्ध होता है उनके बीच में। जमदग्नि महामुनि एकांत, उनकी कुटिया पीछे और साथ उनके अस्त्र और सामने विशाल काय सेना। तब गुरु और परशुराम जी ध्यान रूप में होते हैं, उन्हें समझ आता है और बहुत दूर होते हैं वो, तो वो अपना कमंडल उठाते हैं, लाठी उठाते हैं गुरु और परशुराम जी, और शीघ्र ही नर्मदा नदी की ओर, जो महेंद्र पर्वत यानी अमरकंठ से ही पास पड़ता है, अमरकंठ क्षेत्र, महेंद्र भोलेनाथ, महेंद्र यानी भोलेनाथ, अमरकंठ यानी भोलेनाथ की स्थली, जहाँ से नर्मदा नदी कंठ से अमरकंठ, जो अमृत कंठ है भोलेनाथ का अमरकंठ, वहाँ से नर्मदा देवी को आशीर्वाद भोलेनाथ ने दिया था कि जिस प्रकार गंगा देवी हमारे मस्तक से निकलती है, वैसे ही नर्मदा नदी हमारे कंठ से निकलेगी, इसलिए इन स्थली का नाम अमरकंठ रहेगा। यही होता है महेंद्रगिरी, इसलिए महेंद्रगिरी यानी पर्वत, भोलेनाथ का पर्वत कहा जाता है। इसलिए कई कई कोटि कोटि वर्षों से यह पर्वत है। इन्हीं के पास जहाँ नर्मदा नदी का उद्गम स्थली होती है अमरकंठ, जहाँ से नर्मदा नदी का सोर्स है, वहाँ से निकल के जब बहती है तो पास में कुटिया थी इन्हीं की, वहीं उन्हीं और हिमावत पर्वत की ओर होते हैं गुरु और परशुराम जी। दौड़ लगाते हैं, इस प्रकार दौड़ लगाते हैं, धरा पर अग्नि लग जाती है, ऐसे भागते हैं गुरु और परशुराम जी। और इस बीच युद्ध हो रहा होता है जमदग्नि महामुनि और कर्तवीर अर्जुन की सेना के साथ। कर्तवीर अर्जुन की सेना अधिकतर को जमदग्नि महामुनि परास्त कर देते हैं। कर्तवीर अर्जुन सहस्रबाहु को समक्ष आना पड़ता है। सहस्रबाहु और कर्तवीर सहस्रबाहु कर्तवीर अर्जुन और जमदग्नि महामुनि में भीषण युद्ध होता है। कई कई सैकड़ों तीर छोड़े जाते हैं। Jamdagni maharishi सारे तीरों को काट देते हैं। बाद में जब जमदग्नि महामुनि को परास्त नहीं कर पाते हैं, तब kamdhenu गौ माता को पीड़ा देने जाते हैं। ये।
इन बीच उनका ध्यान थोड़ा भंग हो जाता है जमदग्नि महामुनि का। तब उन्हें एक तीर लग जाती है जो उन्हें घायल कर देती है और ऐसे ही कई तीर उन्हें लग लग जाते हैं, मूर्छित हो जाते हैं जिस कारण वे। और वैसे मूर्छावस्था में अपनी कुटिया तक बड़े मुश्किल से रेंगते हुए जाते हैं पीड़ा में। हे धर्मनाथ, धरातल की गौ माता की रक्षा करना, यही वाणी उनके मुख से निकलती है। और इतने में गुरु और परशुराम जी आ जाते हैं वहाँ। उतने में देखते हैं कि जमदग्नि महामुनि रेणुका देवी के ही चरण के पास लेटे हुए हैं और प्राण निकल रहे हैं उनके। तब यह सब दृश्य देखकर वह वचन लेते हैं कि अब सर्व का वध 21 प्रकार से 21 बार घोर अपराधी क्षत्रियों का करेंगे, वे सर्व को नष्ट कर देंगे। यह सर्व होने के बाद Jamdagni maharishi भीषण तपस्वी और महान संत होने के कारण उन्हें सप्त ऋषियों का आशीर्वाद रहता है, जिस कारण उन्हें पुनर् जन्म नहीं पुनर्जीवन मिलता है। पुनर्जीवन रूप से वह पुनर्जीवित हो जाते हैं। मात्र कुछ समय वह धरातल पर दे सकते हैं, अन्य रूप में वह सप्तऋषियों के ही साथ रहते हैं। जमदग्नि महामुनि कुछ समय वह अपने कुटिया रेणुका देवी kamdhenu गौ माता का आशीर्वाद लेने और उनके साथ रहने के लिए आते हैं, फिर पुनः चले जाते हैं। अधिक समय के लिए धरातल पर नहीं रह सकते, क्यों नहीं? क्योंकि पुनर्जीवित हुए हैं। तो गुरु और परशुराम जी सर्व सप्त ऋषि गणों को नमन कर, स्तुति कर उनकी उनकी इच्छा चाहते हैं कि अब गुरु और परशुराम जी का क्या कार्य बचा है। जब कर, कर्तवीर्य अर्जुन को गुरु और परशुराम जी परास्त कर देते हैं, भीषण युद्ध होता है। सर्वसेना परास्त करने के बाद में अन्य घोर अपराधी क्षत्रियों को वध करने के लिए गुरु और परशुराम जी निकल जाते हैं और सर्व का वध कर नष्ट कर डालते हैं और धरातल को महान साधुओं और सत्य सत्व ब्राह्मणों के नियंत्रण में छोड़ देते हैं, जो महान दयावान और दानवीर होते हैं। वेदव्यास मुनि और इनके जो वेदव्यास मुनि की जो पीढ़ी है, सर्व अन्य सप्तऋषिगण हमारे पिता श्री कश्यप महामुनि जो धरा पर हमेशा से हमारे पिता बनकर आते हैं और कई सिद्ध साधु जो तप साधना के लिए ही धरातल को शुद्ध रखने के लिए रख, करते हैं, उन्हें सौंप देते हैं गुरु और परशुराम जी। ऐसे ही यह सर्व पवित्र कार्य दयावान होना, निस्वार्थ होना, निष्काम के परम भाव देखकर Jamdagni महामुनि उन्हें कई वर देते हैं और कहते हैं, आप जाइए, आगे mahabharat होना है। ramayan संस्कार mahabharat परम युद्ध होगा, धर्म युद्ध होगा, क्योंकि अब पतन हो रहा है भाव का। ऐसे ही सबके भाव जब होने लग जाएँगे तब घोर कलयुग आ जाएगा। तब तक आप mahendragiri पर्वत जो narmada नदी का उद्गम स्थान है, भोलेनाथ को परम प्रिय, वहां आप तप करें। तो narmada नदी के उद्गम स्थली पर जाके भोलेनाथ का परम दिव्य पर्वत mahendragiri पर्वत पर जाके गुरु और परशुराम जी ध्यान में मग्न हो जाते हैं। यह सर्व दिव्य वाणी धर्म कल्याण योग्य रही और जो सब शंकाओं को दूर करने योग्य, और यह दिव्य वाणी का श्रवण करने से ही आत्मज्ञान की वृद्धि और देह की ऊर्जा सत्व रूप से बढ़ेगी और धर्म पालन करने का भाव भी साथ रहेगा। प्रकृति देवी माँ दुर्गा का आशीर्वाद साथ रहे आपके। अभी हम चलते हैं। हरिओम।